Hello everyone, welcome to my channel Ngastrovisions। आज हम आगे बढ़ेंगे अपने लेसन नंबर थ्री पे। पिछले लेसन्स में हमने जाना था कि हमारी astrology जो है वो प्लैनेट्स पे बेस्ड है, जिनमें से नाइन प्लैनेट्स जो हम कंसीडर करते हैं वो दो कैटेगरीज में बटे हुए हैं, बेनिफिक और मैलेफिक, शुभ और अशुभ। आज के लेसन में हम ये जानेंगे कि आखिर ये प्लैनेट्स रिप्रेजेंट क्या करते हैं, इन प्लैनेट्स से किन बातों को डिनोट किया जा सकता है, astrology में इन प्लैनेट्स का क्या कंट्रीब्यूशन है। आज हमारा लेसन इसी टॉपिक पे बेस्ड होगा। आज का लेसन शुरू करने से पहले मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए, लेसन पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करें, जिससे कि आने वाले वीडियोस बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिल सके। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही तुरंत आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सन यानी कि सूर्य की। सूर्य को ग्रहों का राजा कहा जाता है। सूर्य हमारी आत्मा का कारक है, हमारे पिता का कारक है। हमारे जीवन में पिता समान जो भी लोग हैं, जो फादरली फिगर्स हैं, वो सारे सन से ही डिनोट होते हैं। चूंकि सन जो है वो, सूर्य जो है वो राजा है, इसलिए गवर्नमेंट, हमारी सरकार जो है वो सन से ही डिनोट होती है। सभी तरह के शासनिक काम या शासन सत्ता जो है वो सूर्य से ही देखी जाती है। Authority, authority powers, leadership, leadership skills, administration जो है वो सारी सन के अंडर ही आती है। सन जो है वो हमें कॉन्फिडेंस भी देता है। हमारा कॉन्फिडेंस लेवल सन की डिग्निटी पे ही डिपेंड करता है। सन इस कॉन्फिडेंस के साथ साथ हमें डिसिप्लिन में रहने की भी प्रेरणा देता है। सन हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट का भी कारक है। ये हमारे लिए नेम एंड फेम का कारक है, हमारी इज्जत मान का, हमारे सोसाइटी में स्टेटस का, जो भी हम जजमेंट कर सकते हैं वो हम सन को देख के करते हैं। सन बॉसी नेचर को भी रिप्रेजेंट करता है। सेल्फ रिस्पेक्ट जो है वो अगर मेलेफिक प्लैनेट्स के अंडर आ जाए या उनकी शैडो में आ जाए तो ये सेल्फ रिस्पेक्ट जो वो ईगो का रूप भी, अहंकार का रूप भी ले सकती है।
इसके साथ ही सूर्य जो है वो शॉर्ट टेम्पर नेचर भी देता है, बहुत गुस्सा भी इंसान के अंदर भर जाता है, ये भी हम सन से ही देखते हैं। अब बात करते हैं मून यानी कि चंद्रमा की। चंद्रमा हमारे मन का कारक है, हमारे माता का कारक है, हमारी मानसिक स्थिति का कारक है, हमारे मेंटल पीस का कारक चंद्रमा को कहा जाता है। इसके साथ ही चंद्रमा जो है वो हमारे मनोबल को भी दिखाता है, कॉन्फिडेंस को भी जज करने में हेल्प करता है। सुख, शांति और समृद्धि जो है वो चंद्रमा से ही देखी जाती है। यहाँ तक कि धन संपत्ता, लिक्विड मनी, कैश फ्लो जो है वो चंद्रमा से ही देखे जाते हैं। चंद्रमा हमारे ब्लड का भी कारक है, रक्त का कारक चंद्रमा को ही कहा जाता है। चंद्रमा से ही वैभवता भी देखी जाती है, जो इंटरनल पीस के रूप में जिसे माना जाता है, वो सारी इंटरनल हैप्पीनेस जो होती है, अंदरूनी खुशी, वो मून से जज होती है। अब बारी आती है मंगल यानी कि मार्स की। मंगल जो है वो एनर्जी का ग्रह है, वो हमें ऊर्जा प्रदान करता है। मंगल भूमि का भी कारक है, मंगल साहस और शक्ति का भी कारक है, ये हमारे पराक्रम का भी कारक है, ये निडरता देता है। हर सिचुएशन से लड़ने की शक्ति जो है वो मंगल से मिलती है, क्योंकि मंगल को ग्रहों में सेनापति का दर्जा प्राप्त है। मंगल से ही हम लोग मांगलिक जो दोष होता है, जिसका मैरिज या मैरिटल लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस होती है, उसे भी देखा जाता है। मंगल एग्रेशन भी देता है और लॉजिकल माइंड भी देता है। हर विषय में तार्किक शक्ति जो चाहिए होती है वो मंगल से ही आती है। मंगल एग्रेशन एंड एरोगेंस भी है, लेकिन इसके साथ साथ ही किसी भी नए काम को इनिशिएट करना, किसी भी नए काम के लिए आगे बढ़ना, ये भी मंगल से ही डिनोट होता है। अब आगे बढ़ते हैं मरकरी के साथ। मरकरी यानी कि बुध। बुध हमारे बुद्धि का कारक है। हमें इंटेलेक्चुअल पावर्स, हमारी इंटेलिजेंस जो है वो मरकरी से ही डिनोट होती है। ये हमें तर्क वितर्क करने की शक्ति, विटी पावर्स जो है वो भी मरकरी हमें देता है। हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो भी मरकरी से ही डिनोट होती हैं। हमारी कम्युनिकेशन स्किल, हमारी संवाद की शैली जो है वो सामने वाले को कैसे प्रभावित कर सकती है, ये भी हम मरकरी से देखते हैं। मरकरी गणित यानी कि मैथमेटिक्स का भी कारक है।
इसके साथ ही मरकरी को चतुरता यानी क्लेवरनेस और शरारतीपन जो है वो भी मरकरी को ही, मरकरी से ही डिनोट होता है। मरकरी व्यापार का भी कारक है, बिजनेस बिजनेस माइंडेडनेस जो है वो मरकरी से ही आती है। इसके साथ ही मरकरी जो है वो फ्रेंडशिप, मित्रता और रिश्तेदारी, आस पड़ोस, इस सबको भी डिनोट करता है। अब हम बात करेंगे जुपिटर यानी कि गुरु ग्रह की। गुरु जो हैं वो गुरु हमारे गुरुओं को रिप्रेजेंट करते हैं, हमारे टीचर्स, हमारे मेंटर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। गुरु से ही नॉलेज, हर तरह का ज्ञान जो है गुरु से देखा जाता है। गुरु हमें एजुकेशन देते हैं, पढ़ाई जो है हमारी वो गुरु से देखी जाती है, गुरु उसके कारक हैं। गुरु धार्मिक कार्यों के भी कारक हैं, गुरु स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म की तरफ जाने के भी कारक गुरु हैं। पवित्र स्थान, पवित्र स्थानों की यात्राएं, पिलग्रिमेजेस, ये सारी भी जुपिटर से ही डिनोट होती हैं। हमारी धन संपदा, हमारे संतान, हमारा वैवाहिक जीवन, हमारी पुण्य कर्म, हमारे दान देने की क्षमता या इच्छा, ये सब चीजें भी जुपिटर से देखी जाती हैं। इन सब चीजों के कारक भी जुपिटर हैं। इसके साथ ही जुपिटर जो है अबंडेंस, बहुत प्रॉस्पेरिटी के कारक हैं, बहुत एक्सपेंशन के कारक हैं। जहां पर इनकी दृष्टि पड़ती है वहां पर ये भव्यता लाते हैं, बहुत प्रॉस्पेरिटी, बहुत संपन्नता लाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं वीनस यानी कि शुक्र की ओर। शुक्र जो है वो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड, मटेरियलिस्टिक सुखों के कारक हैं, भौतिक सुखों के कारक हैं। ये हमारी संपन्नता के कारक हैं। हर तरह की आर्टिस्टिक स्किल्स या आर्ट को रिप्रेजेंट वीनस ही करते हैं। वीनस हमारी शोहरत को भी रिप्रेजेंट करते हैं, हमारे नेम एंड फेम को भी कहीं काफी हद तक रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमारे जीवन में हर तरह के भोग विलासिता को भी दर्शाते हैं। सेक्सुअल डिजायर्स जो हैं वो वीनस से रिप्रेजेंट होती हैं, क्योंकि वीनस जो है वो लव एंड रोमांस के कारक हैं। ये ब्यूटी के भी कारक हैं, ये ट्रैवलिंग के भी कारक हैं, ये हर तरह की लग्जरीज और कंफर्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि ये एक तरह से ऐश्वर्य को दर्शाते हैं। हमारे मैरिटल रिलेशंस जो हैं या हमारे किसी भी तरह के रिलेशनशिप्स जो हैं वो वीनस से ही डिनोट होते हैं।
अब बारी है शनि यानी कि सैटर्न की। शनि को हमारी हॉरोस्कोप में, हमारी astrology में लॉन्जिविटी का कारक कहा गया है, आयु का कारक कहा गया है। ये इसे दुख का कारक भी कहा जाता है, ये रोग और पीड़ा को दर्शाते हैं। इसके साथ ही टेक्निकल फील्ड्स या साइंस को भी रिप्रेजेंट शनि ही करते हैं। शनि कर्म के कारक हैं, इसलिए हमारे जीवन में होने वाले कर्म को भी शनि से देखा जाता है। लाभ के कारक भी काफी हद तक इन्हें कहा जाता है। शनि हमारे अंडर काम करने वाले जो भी कर्मचारी या हमारे जो सेवक नौकर चाकर होंगे उन्हें रिप्रेजेंट करते हैं। तो एक तरह से शनि जो है वो सर्विस का भाव देते हैं। इसके साथ ही शनि जो है वो मासिस के, जनता के भी कारक हैं। अब हम बात करेंगे राहु की। राहु जो है वो सडननेस के कारक हैं, अचानक से होने वाले, चाहे वो प्रॉफिट हो चाहे गेन हो, चाहे कुछ अच्छा हो चाहे बुरा हो, लेकिन जो भी कुछ अचानक से होता है वो राहु से डिनोट होता है। राहु जो है वो ज्यादातर बुरे कर्मों को डिनोट करते हैं, जैसे कि किसी से धोखा करना या दुष्ट कर्म करना या चोरी इत्यादि करना या किसी के साथ छल कपट करना, ये राहु के अंडर आता है। राहु इसे डिनोट करते हैं। इसके साथ ही राहु जो है वो एक तरह से बहुत ज्यादा पैशनेट बनाते हैं, जिस भी एरिया में वो बैठे हों या जिस भी हाउस को वो astrology में डिनोट कर रहे हों। इंसान उस चीज के लिए बहुत ज्यादा ललायित हो जाता है, उसके पीछे जाना उसके लिए बहुत जरूरी हो जाता है। इसके साथ ही राहु जो है वो रिसर्च के भी कारक हैं। किसी भी चीज, किसी भी नई खोज, किसी भी इन्वेंशन की तरफ जाना हो तो राहु को बहुत स्ट्रांग होना पड़ेगा। राहु शेयर सट्टा, लॉटरी, इन सब के भी कारक कहे जाते हैं। अब लास्टली हम बात करेंगे केतु की। राहु के बिल्कुल ऑपोजिट केतु की प्लेसमेंट होती है और इनके गुण धर्म जो हैं वो भी सारे राहु से ऑपोजिट होते हैं। केतु जो है वो अध्यात्म के कारक कहे गए हैं, स्पिरिचुअलिटी के कारक कहे हैं। ये वैराग्य को दर्शाते हैं, मतलब मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड को इग्नोर करना या उससे दूर जाने की जो इच्छा होती है वो केतु से ही देखी जाती है। केतु डिटैचमेंट देते हैं, वो हर तरह के मटेरियलिस्टिक प्लेजर्स, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड, हमारे रिलेशनशिप्स, इन सबसे एक तरह से कट ऑफ करते हैं, उनसे हमें दूर ले जाते हैं।
इसके साथ ही ये बहुत ज्यादा डीप नॉलेज की इच्छा रखते हैं, इनकी बहुत डीप इंसाइट होती है। किसी भी चीज की जांच पड़ताल अच्छे से उसका निरीक्षण करना या उसकी बिल्कुल डेप्थ में जाना जो है वो भी केतु से ही डिनोट होता है। इसलिए इनसे विजडम, इसे बुद्धिमत्ता और इंटेलिजेंस का भी कारक कहा जाता है। जो साइकिक एबिलिटीज होती हैं वो सारी भी केतु से ही देखी जाती हैं। इसके साथ ही जो केतु हैं वो मोक्ष के कारक भी कहे गए हैं, क्योंकि ये दुनिया को त्यागने की भावना देते हैं और अध्यात्म से, आदिशक्ति से जुड़ने की प्रेरणा देते हैं, इसलिए इन्हें मोक्ष का कारक भी कहा जाता है। इसके साथ ही आज का हमारा लेसन जो है वो पूरा हुआ। Thank you for watching. Till next video, goodbye and God bless you all.